गाय का भारतिय संस्कृती और धर्म में अत्यंत महत्व पूर्ण स्थान है। उसे माता का दर्जा दिया गया है और उसकी महिमा का वर्णन वेदों, पुराणों और अन्यधार्मिक ग्रंथों में भरे पड़े हैं। गाय को पूजनिय और श्रद्धे माना जाता है। वेदों में गाय को अदिती, लक्ष्मी और सरस्वती का स्वरूप माना गया है। उसे पवित्र और पूजनिय बताया गया है। गाय के दूद, दही, घी, गोबर और गौव मूत्र को पंचगव्य कहा जाता है, जो धार्मिक अनुष्ठानों में प्रयोग किये जाते हैं। भागवत पुराण में गाय की महिमा का वर्णन करते हुए कहा गया है कि गाय का पूजन करने से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं और पूर्ण्य की प्राप्ती होती है। आज हम आपको गाय को रोटी खिलाने के सात्व दे बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको एक शिक्षाप्रद कहानी सुनाते हैं। एक समय की बात है। एक छोटे से गाव में एक सुन्दर गाय रहती थी जिसका नाम गौरी था। गौरी को उसके मालिक रामलाल ने बचपन से पाला था। उसकी देखभाल रामलाल के परिवार सभी सदस्य बहुत ही सनेह पूर्वक करते थे। गौरी ने अपने जीवन में कई बार दूध दिया था और गाव के बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सब को अपने मीठे दूध से त्रिप्त किया था। रामलाल के घर की सम्रिध्ध कव एक बड़ा हिस्सा गौरी की बदौलत ही था। समय बिकता गया और गौरी धी जाह दी कि अब गौरी को अपने पास रखने का कोई फाइदा नहीं है। एक दिन रामलाल ने भारी मन से फैसला किया कि अब गौरी को छोड़ देना ही सही रहेगा। अपने राशा के साथ अपने मालिक को जाते देखा गौरी को भी समझ में नहीं आया कि आखिर उसका मालिक ऐसा क्यों कर रहा है उसे लगा कि शायद कुछ पन है लेकिन मालिक उसे छोड़ कर वहीं चला गया गौरी लगातार उसे देखती रही और मालिक के जाने के बाद भी उसकी राह देखती रही ये सोचकर कि वह जरूर लोट कर वापस आएगा और उसे ले जाएगा गौरी उस परिवार को अपना मुखिया पानती थी और उन्हें अपने परिवार के सदस से समझती थी इसी लिए उसके मन में कभी भी उनके लिए किसी भी तरह की दुर्भावना नहीं आई उन्हें हमेशा उन्हें अपने बच्चों की तरह पाला पोसा और उन्हें दूध दिया लेकिन आज गौरी की आँखों में आंसू थे क्योंकि उसके मालिक ने उसे जंगल में छोड़ दिया था आखिर क्या वजह है वह कई दिनों तक उसका वहीं इंतजार करती रही लेकिन फिर भी वह लोट कर नहीं आया गौरी अब जंगल में अकेली रह गई थी वह बहुत कमजोर हो चुकी थी और भोजन की तलाश में इधर उधर भटकने लगी जंगल में उसे डराने वाले जानवरों का सामना करना पड़ा और खाने पीने के लिए उसे बहुत कठिनाईयों का सामना करना पड़ा वह दिन बदिन कमजोर होती जा रही थी कई दिन परियाप्त भोजन न मिलने की वजह से गौरी बहुत कमजोर हो चुकी थी और अब उसका शरीर धीरे धीरे दर्द में पहुँचने लगा था एक दिन वह धूप में बेहोश होकर वहीं गिर गई तब कुछ राहगीरों ने उसे पानी पिलाया उसने बहुत धन्यवाद कहा और उन्हें खूप दुआएं दी उसे लगा कि अब उसकी जिन्दगी बदलेगी लेकिन उन लोगों ने भी उसे पानी पिला कर वहीं छोड़ दिया क्योंकि वह बूढी हो चुकी थी और अब उसकी किसी को कोई जरूरत नहीं थी गौरी ने उनका धन्यवाद कहा फिर भी वह आगे चल पड़ी अब वह जाए कहां किसके घर पे जाए किसके यहाँ खाना मांगे और किसके सहारे अपनी जिन्दगी गुजारे उसे अब अकेले रहने की आदत नहीं थी लेकिन एक सुबह उसे जब गौरी बहुत ही निराश और भूखी थी उसे जंगल के एक कोने में एक महात्मा का आश्रम दिखाई दिया महात्मा जिन्हें लोग बाबा कहते थे वहाँ पर साधना कर रहे थे बाबा ने गौरी को देखा और उसकी दयनी अस्थिति को समझा उन्होंने गौरी को अपने पास बुलाया और उसे सनेह पूर्वक भोजन और पानी दिया गौरी ने पहली बार कई दिनों बाद त्रिप्ति का अनुभव किया गौरी उस महात्मा के गले लगकर जोर-जोर से रोने लगी उसकी आँखों से लगातार प्रेम की धारा बह रही थी जैसे मानो वह उन्हें धन्यवाद कह रही हो जिन्होंने उसे नया जीवन दान दिया है अब उसने निश्चय किया कि वह अपनी बाकी की जिंदगी इन ही की सेवा में गुजार देगी लेकिन उसके मन में अभी भी डर था कि कहीं ये महात्मा भी उसे निकाल न दे गौरी ने बाबा के पास रहना शुरू कर दिया बाबा ने उसकी देख भाल की और उसे फिर से स्वस्थ बनाने का प्रयास किया बाबा का आश्रम जंगल के एक शांत कोने में स्थित था और वहां का वातावरण बहुत ही शांत और पवित्र था बाबा के साथ रहते हुए गौरी ने फिर से जीवन्त महसूस करना शुरू किया गौरी अब पूरी तरह से स्वस्थ हो चुकी थी और उसने बाबा के आश्रम में अपनी नई जिम्मेदारी निभानी शुरू कर दी वह आश्रम में आने वाले भक्तों का स्वागत करती और उनके साथ सनेह पूर्वक व्यवहार करती बाबा के साथ रहते हुए गौरी ने योग और ध्यान का भी अनुभव किया गौरी ने बाबा के साथ मिलकर आश्रम की सेवा करना शुरू किया आश्रम में कई भक्त और साधक आते थे और गौरी उनके बीच एक प्रियपात्र बन गई थी उसका शांत और स्नेह पूर्ण स्वभाव सभी को आकरशित करता था गौरी ने अपनी नई जिन्दगी में बहुत संतोष और शांती महसूस की गौरी की कहानी धीरे धीरे गाव तक पहुँचने लगी गाव के लोग जो पहले उसे बेकार समझते थे अब उसकी कहानी सुनकर हैरान थे उन्हें एहसास हुआ कि उन्होंने गौरी के साथ कितना अन्याय किया था रामलाल भी अपनी गलती का एहसास करने लगे और उन्हें अपनी गलती का पच्चतावा हुआ गौरी का मालिक रामलाल भी महात्मा के पास आया और अपनी गाय को उस हालत में देखकर बहुत खुश हुआ लेकिन वह अपनी गलती पर शर्मिंदा भी था उसने महात्मा से माफी मांगी और कहा महात्मा जी मैं इस गाय को ले जाना चाहता हूँ दरसल यह मेरी गाय है महात्मा ने उसे गाय ले जाने से मना कर दिया उन्होंने कहा तुमने इसे बहुत कष्ट दिया है तुम इसके योग्य नहीं हो इसलिए तुम पाप के भागीदार हो और मैं तुम्हें इसे साथ ले जाने नहीं दूँगा लेकिन गौरी ने कहा नहीं महात्मा जी ये मेरे मालिक है इन्होंने ही मुझे बच्पन से पाला पोसा और बड़ा किया है मैं इनके घर में ही रही हूँ इसलिए मैं इनके साथ जा सकती हूँ गाय की विनम्रता और प्रेम भाव देखकर महात्मा ने कहा ठीक है लेकिन इस गाय को ले जाने से पहले मैं तुम्हें कुछ बातें बताऊंगा जिन्हें तुम्हें जीवन भर याद रखना होगा अब मैं तुम्हें गाय को रोटी खिलाने के दस अनमोल फाइदे के बारे में बताने जा रहा हूँ जो तुम्हारा जीवन बदल देंगे महात्मा ने गाव के सभी लोगों को अपने पास बैठाया और कहा अब मेरी बातों को ध्यान से सुनो गाय को रोटी खिलाने से मिलने वाले सबसे पहले फाइदे के बारे में मैं बताता हूँ पेल कर्म शुद्धि यह एक अच्छा कर्म माना जाता है जो हमारे बुरे कर्मों को कम कर सकता है और आत्मा की शुद्धि में सहायक होता है माननेता के अनुसार जब आप किसी गाय को रोटी खिलाते हैं तब आपके मन में सकारात्मक उर्जा का संचार होता है इससे आपके कर्मों की शुद्धी होती है और आपके मन से पाप कर्म और बुरी भावनाओं का नाश होता है इससे आपका मन कोमल और शीतल बन जाता है और आपके मन में जीवों के प्रति दया उत्पन होती है इस प्रकार आप एक बहतर जीवन की शुरुवात करते हैं और आपका जीवन सम्रिद्ध और बहतर बनता है गाय को रोटी खिलाने से मानसिक शान्ती और संतुलन मिलता है यह ध्यान और ध्यानावस्था में सुधार करता है गाए को रोटी खिलाने से अशान्त मन शान्त हो जाता है और हम चीजों को एक अलग नजरिये से देखने लगते हैं तब हमारा मन शान्ती और सद्भावना में रहता है यह हमें दर्शाता है कि हमारे मन में किसी के प्रति कितना आदर और भावना है क्योंकि गाए अपने आप में सकारात्मक उर्जा लिये होती है इसलिए यह आपके कठिनाईयों को दूर करने के साथ साथ आपके मन को शांत करती है और आप परेशानियों से मुक्त महसूस करते हैं तब आपके मन में चिंताएं नहीं आती पशुओं के साथ समय बिताने से मानसिक तनाव कम होता है और मानसिक स्वास्थि में सुधार होता है महात्मा ने कहा जब तुम गाए या किसी भी जानवर के साथ समय बिताते हो और प्यार से उसके साथ रहते हो तो तुम्हारा मानसिक संतुलन बना रहता है और तुम हमेशा खुश महसूस करते हो जानवरों में एक विशेश भावना होती है जो हमें इनसानों से अलग बनाती है इसलिए जब तुम किसी गाए या जानवर के साथ समय बिताते हो तो तुम्हारे अंदर खुशियों की बॉचहार होती है और तुम्हारा मानसिक तनाव कम होता है खुश रहने से सेहत बनती है और जीवन अन्य चिंताओं से मुक्थ हो जाता है 4. धार्मिक पुन्य हिंदु धर्म में गाय को पूजनिय माना गया है गाय को रोटी खिलाने से धार्मिक पुन्य मिलता है और इसे शुब कार्य माना जाता है 5. धार्मिक संतोष धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गाय को भोजन कराने से भगवान का आशीरवाद मिलता है और धर्म का पालन करने का संतोष प्राप्त होता है 6. गाय को रोटी खिलाने के लिए बाहर जाने से शारीरिक गतिविधी बढ़ती है जो स्वास्थे के लिए लाब दायक होती है 7. गाय को रोटी खिलाने से उनके पोशन में सुधार होता है जो अंततह उनके दूद और अन्य उत्पादों की गुणवत्ता में व्रिध्ध करता है जिससे मानव स्वास्थे को भी लाब होता है इतना सब सुनने के बाद गौरी के मालिक को बहुत दुख हुआ और उसे अपनी गलती का एहसास हुआ उसने महात्मा से फिर से माफी मांगी और कहा अब मैं दोबारा ऐसी गलती नहीं करूँगा गौरी ने भी कहा कि वह अपने मालिक के साथ जाना चाहती है इस पर महात्मा ने उसे गौरी को साथ ले जाने की अनुमती दे दी गौरी ने बाबा के साथ मिलकर गाव लोटने का निर्णे लिया गाव के लोग उसका स्वागत बड़े सनेह और सम्मान के साथ किया गौरी अब गाव की प्रिये गाए बन चुकी थी और सभी उसका बहुत खयाल रखते थे गौरी ने अपने जीवन की एक नई शुरुआत की वह अब गाव के बच्चों के साथ खेलती, बुज़र्गों के साथ समय बिताती और गाव के हर व्यक्ति के जीवन में खुशी और शान्ती का संचार करती गौरी की कहानी ने गाम के लोगों को सिखाया कि सच्ची खुशी और संतोश दूसरों की सेवा और सम्मान में है गौरी ने अपने जीवन में बहुत कष्ट सहे थे लेकिन अंत में उसे सच्ची खुशी और संतोश प्राप्थ हुआ उसकी कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन में कभी हार नहीं माननी चाहिए और सच्चे सनेह और सम्मान से हर कठिनाई को पार किया जा सकता है बाकी अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और ऐसी और कहानी सुनने के लिए डे इंस्पायर्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक मिलते हैं हम आपसे ऐसी ही एक और प्रेरणा दायक कहानी के साथ अगले दिन धन्यवाद